Hello everybody, welcome back to Quant Study. I am Mujasim Akhtar. जैसे कि आप लोगों को पता है, मैं आपका इंग्लिश का पोर्शन कवर करवा रहा हूँ JKSSB CLASS IV की जो RECRUITMENT हो रही है उसके लिए। और इंग्लिश का पोर्शन टोटल 20 मार्क्स का है। उसमें से मैंने ऑलरेडी आपको आर्टिकल्स, डिटरमाइनर्स, स्पेलिंग्स जो हैं कंप्लीट करवा दिया है और synonyms, Antonyms के जो तीन पार्ट हैं करवा दिए। आज इसका फोर्थ पार्ट है जो कि लास्ट पार्ट है इसमें। और उसके बाद हमारे पास प्रिपोजिशन, वर्ब्स, रीडिंग कंप्रिहेंशन और सेंटेंसेस बचते हैं, ठीक है। मीन्स चार टॉपिक्स हमारे पास बचते हैं, वो भी हम आने वाले दिनों में बहुत जल्द ही कवर कर लेंगे। मैंने आपसे कहा है कि 20 टू 22 लेक्चर्स में लूँगा और इसी के मतलब बीच में लूँगा, दो एक दो लेक्चर्स कम ज़्यादा हो सकते हैं लेकिन इसी, इसी के बीच में लूँगा, ठीक है। तो synonyms and antonyms का जो है आज लास्ट पार्ट है जिसमें हम कुछ Antonyms डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले जैसे कि आप लोगों को पता ही है, मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस आपके सामने रखता हूँ स्क्रीन पे जिनके आंसर्स आपको कमेंट में करने होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 जो है आपके पास, make a sentence on restore. इसको हम एक्चुअली क्वेश्चन नहीं कहते, इसको हम एक मतलब ऑर्डर भी कह सकते हैं, यू नो, और रिक्वेस्ट भी। मैं तो आपसे रिक्वेस्ट भी कर सकता हूँ क्योंकि आप लोगों ने ट्राई करना है, बिकॉज, uh, अगर आप ट्राई करेंगे तो आपको बाद में जो है ये चीज़ें भूलती नहीं है। If you just, uh, you know, uh, अगर आप रीस्टोर का यहाँ पे सेंटेंस बना देते हैं तो फिर आपको बाद में ये चीज़ें जो है भूलती नहीं है, ये जो वर्ड्स हैं ये भूलते नहीं हैं। सेकंड जो है वो है absorb. Okay, question number 2, write the synonyms of, पहला अट्रैक्ट के लिखना है आपको और दूसरा कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है। तो इनके आपने आंसर्स कमेंट में करने हैं। नेक्स्ट चलते हैं आज हमारी वीडियो पे, हमारे लेक्चर पे। तो यहाँ पर जो है मैंने ऊपर मैं भूल गया हूँ वो लगाना। यहाँ पर आपको सिंपली क्या करना है, आपको इनके Antonyms बताने हैं जो भी आगे वर्ड्स आएंगे। ओके, अच्छा, तो यहाँ पर जो है हमारा पहला वर्ड कौन सा है, वो है अबंडेंस। तो अबंडेंस का मीनिंग होता है कोई भी चीज़ लार्ज क्वांटिटी में जब होती है ना, उसको हम अबंडेंस कहते हैं। ओके, तो अब आपको इसका एंटोनियम बताना है, तो आप क्या बताएंगे, स्कैंटी, टिनी, स्कैर्सिटी या डिफिशियंट। तो यहाँ पर आप क्या बोल सकते हैं, यहाँ पर अबंडेंस का मतलब आपको पता चल गया कि लार्ज क्वांटिटी में होता है। तो आपको पता है स्कैरसिटी जो होता है, देखिए एक सेकंड में आपको बताता हूँ। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए स्कैरसिटी जो है ये आपका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि आपको एंटोनियम बताना है ना। तो स्कैरसिटी क्या होता है, स्कैरसिटी होता है कमी, किसी भी चीज़ की बहुत ज़्यादा कमी जब, जब होती है ना हमारे पास, तो उसको हम कहते हैं स्कैरसिटी। तो इसका मतलब अबंडेंस का जो है एंटोनियम स्कैरसिटी हो जाए, हो जाएगा, ठीक है। ओके, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं।
नेक्स्ट स्लाइड क्या है हमारे पास, नेक्स्ट वर्ड जो है वो क्या है हमारे पास, अनएनिमिटी। अनएनिमिटी क्या होता है? कोई भी जो एग्रीमेंट होता है, स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट, उसको हम अनएनिमेनिक, अनएनिमिटी कहते हैं, सॉरी। तो अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं आप ऑप्शन सी जो है हमारे पास, ये क्या है, डिसएग्रीमेंट। तो आपको पता, बताया मैंने कि अनएनिमिटी क्या होता है, कोई भी स्ट्रॉन्ग एग्रीमेंट। तो इसका एंटोनिम क्या हो जाएगा, ऑपोजिट क्या हो जाएगा, disagreement, simply. Okay, next slide पे चलते हैं। अच्छा, तीसरा क्या है, वाइस। ओके, तो वाइस क्या होता है, कोई भी जो है, अ, मतलब क्रिमिनल, अ, क्या बोल सकते हैं इसको हम, हाँ, क्रिमिनल, अ, एक्टिविटी को हम वाइस कह सकते हैं कि for example he did, uh, you know criminal vice, ठीक है, वहाँ पर हम, अ, वाइस यूज़ करते हैं। तो इसका ऑपोजिट क्या है हमारे पास, आप देख सकते हैं फैम तो नहीं हो सकता यहाँ पे, या फैम का मतलब होता है पॉपुलर, ठीक है। तो वर्च्यू जो है ये किसी इंसान की जो है बहुत अच्छी क्वालिटीज़ होती हैं, जो कि ये क्रिमिनल एक्टिविटीज़ या कुछ इस तरह की एक्टिविटीज़ से टोटली अपोजिट होता है। तो आप कह सकते हैं कि ऑप्शन बी यानी वर्च्यू जो है इसका एंटोनियम हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड पे चलते हैं जो कि है रीनाउंड। रीनाउंड क्या होता है? रीनाउंड होता है बहुत पॉपुलर, बहुत ज़्यादा फेमस, ठीक है, मशहूर। ओके, तो इसका ऑपोजिट फेमस तो नहीं हो सकता, ओन्ड तो नहीं हो सकता, अनओन्ड तो नहीं हो सकता। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अननाउन क्या होता है, जो मतलब, अ, जिसको हम जानते नहीं है ज़्यादा। तो रीनाउंड का ऑपोजिट क्या आ जाएगा हमारे पास, option D, that is unknown. Next चलते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास प्रोवोक। तो प्रोवोक क्या मीनिंग होता है प्रोवोक का? प्रोवोक का मीनिंग होता है मतलब किसी भी चीज़ को रिएक्शन में लाना। जब आप, अ, मतलब कुछ भी चीज़, किसी भी चीज़ को आप रिएक्शन में लेके आते हैं तो उसको कहते हैं हम प्रोवोक। तो उसी चीज़ को अगर हम कभी स्टॉप मतलब, अ, करते हैं, रो-, रोकते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, सूथ। तो मतलब प्रोवोक का ऑपोजिट क्या हो जाएगा, सूथ हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हम, नेक्स्ट वर्ड जो है हमारे पास वो है मीगर। ओके, तो मीगर का, अ, मीनिंग क्या होता है मैं आपको बताता हूँ, जो कि कभी भी स्मॉल क्वांटिटी, सॉरी स्मॉल क्वांटिटी में अवेलेबल होता है या फिर, अ, पुअर इन क्वालिटी होता है, मतलब क्वालिटी में पुअर या फिर क्वांटिटी में कम। तो प्लेंटीफुल आपको दिख रहा होगा यहाँ पे, ये क्या होता है? बहुत लार्ज इन क्वांटिटी, बहुत ज़्यादा लार्ज, ठीक है। ये जो होता है बहुत कम क्वांटिटी में। मैं आपको यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे ये थोड़े डिफ़िकल्ट से हैं, क्लास फोर के लेवल के नहीं है, पर फिर भी मैं आपको करवा रहा हूँ बिकॉज दीज आर इम्पॉर्टेंट. हो सकता है कि एग्ज़ाम में आ जाएं। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं प्रोफेशनल। प्रोफेशनल क्या होता है? जहाँ ऐसा काम जहाँ पे आपको कुछ स्किल्स चाहिए होती हैं काम करने के लिए, ठीक है। तो इसका पहले ही आप देख सकते हैं, अब ट्रेड्समैन के लिए भी स्किल्स लगती हैं, लेबर के लिए भी स्किल्स लगती, लगती हैं, कस्टमर तो इससे बिलोंग ही नहीं करता इस कैटेगरी से। तो एमेच्योर, आप एमेच्योर, ठीक है, पहला ऑप्शन जो है आप, आपके पास एमेच्योर, ये आपके पास करेक्ट हो जाएगा। This will be the correct antonym of professional, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं स्कारसिटी। अभी अब मैंने आपको बताया कि किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा कमी, तो अब मेजॉरिटी आप कह सकते थे लेकिन नहीं कहेंगे, क्योंकि मेजॉरिटी हम तब बात करते हैं मेजॉरिटी की जब आ, मतलब हम डिफ्रेंशिएट करते हैं मतलब लार्ज क्वांटिटी और स्मॉल क्वांटिटी को। तो यहाँ पर भी आपके पास क्या है, प्लेंटी, एक सेकेंड, यहाँ पर भी आपके पास क्या है, प्लेंटी। तो प्लेंटी क्या हो जाएगा आपका करेक्ट एंटोनियम हो जाएगा इसका, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट बात करते हैं स्टेल। स्टेल क्या होता है? स्टेल होता है कोई भी चीज़ ख़राब हो गई होती है, पुरानी हो गई होती है, उसको कहते हैं हम स्टेल। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पहला ही ऑप्शन जो कि फ्रेश है, तो फ्रेश क्या होता है, नया नया, ठीक है। तो इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, फ्रेश हो जाएगा। उसके बाद बात करते हैं वैकेट की। वैकेट कैसे, कैसे हम कह सकते हैं, जैसे कि आपको पता है कितनी वैकेंसीज हैं, 8750 के अराउंड कुछ ऐसा, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है। जितनी भी वैकेंसीज हैं मतलब इसके लिए क्लास फोर के लिए, तो वो गवर्नमेंट ने वैकेट करके रखी है, आप इस तरह से कह सकते हैं। तो आपको उनको क्या करना है, ऑक्यूपाई, मतलब आपने भरना है, उनने खाली रखी है, इस तरह से आप इस बात को समझ सकते हैं। आपको फिल करना है उनको, मतलब हमें उनको क्या करना है, फिल, ऑक्यूपाई करना है। ओके, आप उम्मीद है आप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट बात करते हैं फ्लोरिड क्या होता है। फ्लोरिड होता है कोई भी कल, मतलब कलर्ड टाइप चीज़ जिसमें नया नया जो है कलर आया हुआ होता है, बनाया हुआ होता है इस तरह से, तो उसको हम क्या कहते हैं, ब्राइट, ब्राइट भी कह सकते हैं इसको हम।
उसको कहते हैं हम फ्लोरिड। ओके, तो पेल आपको वर्ड यहाँ पे दिख रहा होगा, पेल, P A L E। पेल क्या होता है? पेल होता है जैसे कि मान लो आपकी टी शर्ट वगैरह जो पुरानी हो गई होती है, उसको कलर जो है वो ख़राब हो गया होता है, उस कंडीशन में आप पेल कह सकते हैं। तो इसलिए फ्लोरिड का जो है ऑपोजिट क्या हो जाएगा? पेल हो जाएगा। आई होप आप समझ रहे होंगे। नेक्स्ट, अब यहाँ पर जो है वेरिटी क्या होता है? To accept the truth in life, या मतलब लाइफ में ट्रूथ की ओर चलना, ठीक है, तो वेरिटी उसको हम कहते हैं। तो आप समझ सकते हैं यहाँ से कि इसका ऑपोजिट क्या आएगा। देखिए यहाँ पर जो ऑप्शन, यहाँ पर ऑप्शन सी में फॉल्सहुड है आपके पास, ये वाला ऑप्शन, ये वाला फॉल्सहुड है आपके पास, तो ये जो है आपके पास करेक्ट हो जाएगा फॉल्सहुड। इसका एंटोनियम किसका? वेरिटी का एंटोनियम जो है वो फॉल्सहुड हो जाएगा। तो यहीं पर हम लेक्चर को ख़त्म करते हैं। तो I wish you all the best for your preparation and thank you so much for watching this video. I will see you in the next video, maybe with the verbs, maybe with the preposition, or maybe with some other topic, but I'll definitely see you. Bye bye, take care.